आज हम शेपर के ड्राइव मैकेनिज्म के बारे में पढ़ेंगे, यानी शेपर की चालन यंत्रावली के बारे में पढ़ेंगे। तो ये आपका शेपर होता है। इस शेपर में ये आपका कॉलम है और कॉलम के ऊपर जो वेज बने हुए हैं, इन वेज में रेम लगी हुई होती है। तो ये आप कॉलम है, इस कॉलम में आपका ड्राइव मैकेनिज्म लगा होता है। तो ड्राइव मैकेनिज्म का मेन मेन कार्य क्या है? ड्राइव मैकेनिज्म में जो मोटर लगी हुई होती है, तो मोटर है, उस मोटर में जो शाफ्ट लगी हुई है वो रोटरी मोशन करती है, घूर्णन गति करती है। तो जो ड्राइव मैकेनिज्म है वो मोटर अर्थात पावर सोर्स, तो मोटर है, उस मोटर की घूर्णन गति को, रोटरी मोशन को, ये जो रेम है, इस रेम की रेसिप्रोकेटिंग मोशन में बदल देता है। तो रेम है वो जब जब रेम रेम रेसिप्रोकेटिंग मोशन करती है तो आगे की तरफ जाती है तो कटिंग करती है, और पीछे की तरफ आती है तो आइडल स्ट्रोक होता है। तो आपका शेपर ड्राइव मैकेनिज्म है, ये पावर सोर्स है, उस पावर सोर्स की रोटरी मोशन को रेम की रेसिप्रोकेटिंग मोशन में कन्वर्ट करता है। Shaper drive mechanism change the rotary motion of the power source यानी electric motor into the reciprocating motion of the ram, ram के रेसिप्रोकेटिंग मोशन में चेंज करता है। अब जैसे कि मैंने बताया कि जो धातु है, धातु का कर्तन है वो केवल फॉरवर्ड स्ट्रोक के दौरान ही होता है, है ना। जब आगे की ओर चलती है रेम तो ही कटिंग होती है, पीछे की ओर चलती है तो कोई कटिंग नहीं होती है। तो इसे हम आइडल स्ट्रोक कहते हैं। Return stroke the ram does no cutting and hence it is called the idle stroke, इसलिए इसको हम आइडल स्ट्रोक कहते हैं। अब क्योंकि आइडल स्ट्रोक होता है, रिटर्न स्ट्रोक होता है, उसके दौरान कोई कटिंग नहीं होती है, इसलिए हम ये चाहते हैं कि जो रिटर्न स्ट्रोक है वो क्विक हो, ताकि रिटर्न स्ट्रोक में जो टाइम वेस्ट हो रहा है वो कम किया जा सके, यानी रिटर्न स्ट्रोक है वो जल्दी से पूरा किया जा सके, क्योंकि उसमें कोई कटिंग नहीं हो रही है, तो हम चाहते हैं कि टाइम वेस्ट नहीं हो, तो रिटर्न स्ट्रोक है उस रिटर्न स्ट्रोक को हम जल्दी से पूरा कर सकें। Since return stroke does no cutting, the drive system incorporate a quick return mechanism so that the ram moves faster during return stroke in order to minimize the idle time. तो आइडल टाइम है उसको मिनिमाइज करने के लिए हम एक क्विक रिटर्न मैकेनिज्म है, वो इसमें लगाना चाहते हैं। तो सेपर में जो क्विक रिटर्न मैकेनिज्म है, जो ड्राइव प्रदान करते हैं रैम को, वो तीन प्रकार के होते हैं। पहला है slotted link quick return mechanism, दूसरा है विटवर्थ क्विक रिटर्न मैकेनिज्म और तीसरा है हाइड्रोलिक मैकेनिज्म। तो इन सभी मैकेनिज्म मैकेनिज्म्स के बारे में हम विस्तार से पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आपका slotted slotted link quick return mechanism. तो slotted slotted link quick return mechanism है, इसको हम निम्न चित्र की सहायता से समझेंगे। ये आपका slotted link quick return mechanism. Slotted link quick return mechanism है, ये आपके मैकेनिकल सेपर होते हैं, इसमें बहुत कॉमन होता है, यानी यांत्रिक सेपर है, उस यांत्रिक सेपर में slotted link quick return mechanism है, ये लगाया जाता है। ये मैकेनिज्म बहुत ही सिंपल और कॉम्पैक्ट होता है और ये इलेक्ट्रिक मोटर की रोटरी मोशन को रैम है, उस रैम की रेसिप्रोकेटिंग मोशन में चेंज करता है। स्लोटेड लिंक मैकेनिज्म है, ये रैम है, इस रैम को हायर वेलोसिटी देता है नॉन रिटर्न रिटर्न स्ट्रोक के दौरान। रिटर्न स्ट्रोक या नॉन कटिंग स्ट्रोक है, उसके दौरान ही रैम को फास्ट मोशन देता है, हायर वेलोसिटी प्रदान करता है, जिससे आपका रिटर्न स्ट्रोक में जो टाइम वेस्ट हो रहा है वो टाइम है उसको कम कर देता है। तो ये आपका स्लोटेड लिंक मैकेनिज्म दिखाया गया है। इसके मुख्य भाग इस प्रकार से हैं। इसमें एक बुल व्हील होता है, ये बुल व्हील है आपका, बुल व्हील है, इस बुल व्हील की परिधि पे दांते कटे हुए रहते हैं और साथ ही साथ इस बुल व्हील में एक स्लॉट है, वो स्लॉट भी कटा हुआ रहता है। इस बुल व्हील में एक क्रैंक पिन होती है, ये crank pin A, crank pin है ये सिक्योरली फिक्स की हुई रहती है। साथ ही साथ इसमें एक स्लोटेड क्रैंक बी भी होता है, ये स्लोटेड क्रैंक बी है, ये स्लोटेड क्रैंक बी इस बिंदु सी के सापेक्ष ऑक्सीलेट करता है, ऑक्सीलेशन मोशन करता है। तो सबसे पहले तो हो गया आपका बुलव्हील, दूसरा हो गया आपका स्लोटेड क्रैंक और तीसरा हो गया क्रैंक पिन। अब ये स्लोटेड क्रैंक बी है, ये एक लिंक डी के माध्यम से इस रैम से जुड़ी हुई रहती है। स्लोटेड क्रैंक बी, ये क्रैंक है, ये रैम से जुड़ी हुई है किसके माध्यम से, लिंक डी के माध्यम से।
तो अब ये कार्य कैसे करता है, ठीक है, स्लोटेड लिंक मैकेनिज्म है, ये कार्य कैसे करता है। तो ये दोनों फिगर है, इन दोनों फिगर को मैंने बड़ा करके दिखा दिया है आपको। अब कैसे काम करेगा, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, ये बुल व्हील होता है, इस बुल व्हील के, बुल व्हील की परिधि पे बाहर की ओर एक्सटर्नल टीथ है वो कटे हुए रहते हैं, ताकि बुल व्हील को हम ड्राइव प्रदान कर सकें। तो बुल व्हील को किससे ड्राइव प्रदान करते हैं हम? बुल व्हील को एक पीनियन के द्वारा ड्राइव प्रदान की जाती है। तो एक पीनियन है, वो पीनियन मोटर शाफ्ट से जुड़ा होता है, तो जब मोटर घूमती है तो पीनियन भी घूमता है, तो यहाँ पे पीनियन लगा हुआ है तो पीनियन घूमेगा तो पीनियन है वो बुल व्हील को घुमाएगा, तो बुल व्हील है वो भी घूमेगा। अब बुल, बुल व्हील घूमेगा तो बुल व्हील में लगी हुई क्रैंक पिन है ये भी घूमेगी। अब ये क्रैंक पिन है, ये क्रैंक पिन अगर यहाँ सेंटर में लगी होती तो क्या होता, तो अगर ये पिन यहाँ सेंटर में लगी होती तो जैसे बुल व्हील घूमता तो आपकी पिन भी घूमती, तो पिन घूमती तो ये आपकी स्लोटेड क्रैंक भी है, इसकी कोई मोशन नहीं होती, क्योंकि अगर ये क्रैंक पिन यहाँ सेंटर में लगी हुई है तो बुल व्हील घूम रहा है, तो बुल व्हील घूम रहा है तो पिन भी घूम रही है, तो पिन घूम रही है तो पिन केवल घूमेगी और कोई काम नहीं करेगी, केवल घूमती रहेगी। लेकिन यहाँ हमने क्या कर रखा है, इस पिन को इस सेंटर से दूर कर रखा है, इस सेंटर से दूर कर रखा है। अब आपकी ये स्लोटेड क्रैंक भी, यानी ये क्रैंक है, इस क्रैंक में क्या कटा हुआ है, स्लोट कटा हुआ है, ये स्लोट, एक स्लोट तो कटा हुआ है बुल व्हील में और एक स्लोट कटा हुआ है इस क्रैंक पिन में। तो क्योंकि हमने ये क्रैंक पिन है, इस क्रैंक पिन की पोजीशन है, इस पोजीशन को हमने डिस्प्लेस कर दिया है, सेंटर में न करके इसको थोड़ा आगे कर दिया है। तो आगे कर दिया तो क्या होगा, जब बुल, बुल व्हील घूमेगा तो बुल व्हील घूमेगा तो ये पिन है क्रैंक पिन, ये, ये भी घूमेगी, लेकिन घूमने के साथ साथ क्योंकि ये सेंटर से डिस्प्लेस्ड है इसलिए ये, ये जो स्लॉट है इस स्लॉट में ये ऊपर नीचे भी होगी। तो ये जब ऊपर नीचे होती है तो यहीं पे जादू होता है कि जब ये ऊपर नीचे होती है तो जब ये नीचे की ओर आएगी, नीचे की ओर आती है तो <clears throat> ये स्लोटेड क्रैंक है, ये स्लोटेड क्रैंक इधर बाईं ओर जाता है, यानी नीचे बाईं ओर जाता है, बाईं ओर जाता है तो ये एक लिंक डी है वो नीचे की ओर आता है, नीचे की ओर आने से रेम है वो पीछे की ओर जाती है। और जब ये क्रैंक पिन आगे की ओर ऊपर की ओर आती है तो ये आपका स्लोटेड क्रैंक है, ये आगे की ओर जाता है, आगे की ओर जाता है तो अब लिंक है, ये लिंक रेम को आगे की ओर धकेलता है। तो इस प्रकार फॉरवर्ड मोशन और बैकवर्ड मोशन क्रैंक की होती है।
तो कहने का अर्थ है कि ये अगर pin A, crank pin A अगर बिल्कुल सेंटर में लगी हुई है तो बुल व्हील के साथ साथ घूमती रहती है, लेकिन इसको कोई ऑक्सीलेशन मोशन प्रदान नहीं करती। स्लोटेड क्रैंक है, इसको कोई ऑक्सीलेशन मोशन प्रदान नहीं करती। लेकिन अगर इसको सेंटर से डिस्प्लेस कर दिया जाए तो ये एक बार इस लिंक को आगे की ओर धकेलेगी ऑक्सीलेशन मोशन के दौरान, और एक बार लिंक को इस रेम को पीछे की ओर धकेलेगी, धकेलेगी, जिससे फॉरवर्ड और बैकवर्ड मोशन है वो पूरा होता है।
हाँ बेटी। हाँ ग्यारह के बाद।
ठीक है, अब ये जैसे कि मैंने आपको ये बताया कि ये क्रैंक पिन है, तो क्रैंक पिन को अगर हम सेंटर में रखते हैं तो ये सेंटर में ही घूमती रहेगी और ये आपका स्लोटेड क्रैंक है, ये कोई मोशन नहीं करेगा।
क्यों क्या हुआ? कितने बजे जाएँगे? कितने बजे जाएँगे?
लेकिन अगर हम इसको थोड़ा डिस्प्लेस कर देते हैं तो डिस्प्लेस कर देते हैं तो ये आपका स्लोटेड क्रैंक है, ये ऑक्सीलेशन मोशन करने लग जाता है।
अच्छा तो कितने बजे जाएँगे?
तो ये क्रैंक पिन ए इस सेंटर से जितनी दूर होगी उतनी ही इस रेम की स्ट्रोक लेंथ होगी, यानी ये क्रैंक पिन इस सेंटर से जितनी ज़्यादा दूर होगी उतनी ज़्यादा इसकी रेम की स्ट्रोक लेंथ होगी।
तो कितनी देर में आ जाओगे तुम लोग? अभी हॉस्पिटल में जाओगे कितनी देर में आ जाओगे? हाँ कितनी देर लगेगी?
तो रेम, ये क्रैंक पिन ए की पोजीशन है, ये रेम है, इस रेम की स्ट्रोक लेंथ को
हाँ मतलब आ रहे फिर मैं दस बीस एक मिनट में आ रहा है।
डिसाइड करती है कि स्ट्रोक, स्ट्रोक लेंथ है वो कितनी होगी।
ठीक ठीक ठीक।
अब हम ये पढ़ेंगे कि ये क्विक रिटर्न मैकेनिज्म क्यों है, क्योंकि ये स्लोटेड लिंक मैकेनिज्म है, लेकिन स्लोटेड लिंक मैकेनिज्म साथ ही साथ क्विक रिटर्न मैकेनिज्म भी है, ताकि जो रिटर्न स्ट्रोक है वो जल्दी पूरा हो, ताकि आइडल स्ट्रोक में टाइम वेस्ट हो रहा है वो कम हो। तो ये हम इस फिगर से समझेंगे। रेम, इस रेम का कटिंग स्ट्रोक कब पूरा होगा, ये देखिए इसमें दिखाया गया है, ये क्रैंक पिन है, इसकी पोजीशन है, ये यहाँ पे ए और ए वन, तो ये ऐसे घूम रही है, path of crank pin A, ठीक है, ये क्रैंक पिन ए है यहाँ पे, तो ये यहाँ पे एक बार ऊपर की तरफ जाएगी, फिर इधर आएगी, फिर वापस इधर आएगी। तो ये आपका क्रैंक पिन का पाथ है, path of crank pin A, A Z A one. तो कटिंग स्ट्रोक का पूरा होता है, कटिंग स्ट्रोक तब पूरा होता है जब क्रैंक पिन ए से ए वन की ओर आती है।
ठीक है? और स्लोटेड लिंक है, वो किधर जाएगा? लेफ़्ट टू राइट। ये स्लोटेड लिंक है, ये वाला, ये स्लोटेड लिंक, ये किधर जा रहा है? लेफ़्ट टू राइट। तो कटिंग स्ट्रोक जब पूरा हो रहा है, जब आपकी क्रैंक पिन ए है, वो क्रैंक पिन है, वो ए से ए वन की ओर जा रही है और स्लेंट स्लोटेड लिंक कहाँ जा रहा है? स्लोटेड लिंक जा रहा है लेफ़्ट से राइट की ओर। इसी प्रकार आइडल स्ट्रोक कब पूरा होगा? आइडल स्ट्रोक तब पूरा होगा जब क्रैंक पिन ए वन से ए की ओर आएगी और आपका स्लोटेड लिंक है उसकी पोजीशन कैसे होगी? राइट टू लेफ़्ट, तब आपका रिटर्न स्ट्रोक है वो पूरा होगा। अब आपका जो कटिंग स्ट्रोक और आइडल स्ट्रोक है, इसमें जो टाइम लगेगा वो टाइम है वो अनुक्रमानुपाती होगा angle A Z A one, यानी कटिंग स्ट्रोक तो angle A Z A one के अनुक्रमानुपाती होगा और आइडल स्ट्रोक है रिटर्न स्ट्रोक में जो टाइम लगेगा वो ए वन जेड ए के अनुक्रमानुपाती होगा। अर्थात कटिंग स्ट्रोक में लगा टाइम और आइडल स्ट्रोक में लगा हुआ time in angle A Z A Z A one और ए वन जेड ए के बराबर होगा। ये आपका the time taken by cutting an idle stroke of the ram is proportional to the angle A Z A one, जैसे कि मैंने पहले फिगर में बताया आपको, and A one Z A respectively. तो कटिंग टाइम कितना हो गया? कटिंग टाइम हो गया कोण ए जेड ए वन के बराबर और आइडल टाइम हो गया angle A one Z A के बराबर। अब क्योंकि क्रैंक पिन है वो तो यूनिफॉर्म वेलोसिटी से घूम रही है, अगर आपकी मोटर है वो 300 आरपीएम पे घूम रही है तो क्रैंक पिन का आरपीएम भी 300 आरपीएम ही होगा। अर्थात क्रैंक पिन ए है वो हमेशा एक निश्चित वेलोसिटी से घूमेगी। लेकिन ये जो आपका angle A one Z A है ये स्मॉलर है, छोटा है, ठीक है, ये छोटा है। ये देखिए ये आपका angle A Z A one, ये तो इतना बड़ा है एंगल, और angle A one Z A है ये छोटा है। तो इस एंगल को तय करने में ज़्यादा समय लगेगा, अर्थात कटिंग स्ट्रोक है, उस कटिंग स्ट्रोक में ज़्यादा समय लगेगा और इस एंगल को तय करने में कम समय लगेगा। कटिंग स्ट्रोक हो गया, ये आइडल और रिटर्न स्ट्रोक हो गया। तो क्योंकि angle A one Z A छोटा है, इसलिए रिटर्न स्ट्रोक में कम समय लगेगा, इसलिए ये मैकेनिज्म है स्लोटेड क्रैंक लिंक मैकेनिज्म, ये एक क्विक रिटर्न मैकेनिज्म है। अर्थात इसमें आपके वापसी स्ट्रोक में, वाप, वापसी स्ट्रोक या आइडल स्ट्रोक है जिसमें कि कोई कटिंग नहीं होती है, उसमें समय है वो कम लगता है। तो इस प्रकार हमारा उद्देश्य पूरा हो जाता है कि जो आइडल समय है उसको कम से कम किया जाए, जो नॉन नॉन कटिंग टाइम है उसको कम से कम किया जाए। तो इसके लिए हम ये पहला सिस्टम हमने पढ़ा स्लोटेड लिंक मैकेनिज्म, जो कि एक क्विक रिटर्न मैकेनिज्म है। धन्यवाद।